हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Market Support में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ओवरऑल मार्केट के बारे में। साथ में कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जिनके लिए जो संकेत दिखाई दे रहे हैं वो अच्छे दिखाई दे रहे हैं, मतलब आपको एक अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है, या फिर जो आपको मार्केट आज तो डेफिनेटली अच्छा दिखाई नहीं दिया, आज एक साइडवेज मार्केट दिखाई दिया और क्लोजिंग के टाइम पर गिरावट ही हो गई, लेकिन मंडे के लिए चीज़ें सही दिखाई दे रही हैं। आज के इस वीडियो में हम कंप्लीटली जानेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपके सामने मैंने निफ्टी फिफ्टी का चार्ट रखा है। यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है कि शुरुआत आपको जो हुई, शुरुआत में ही मार्केट ठीक ठाक गिर गया, लेकिन फिर क्या हुआ, यहाँ से लगातार संभलने की कोशिश करी मार्केट ने, लेकिन जाते जाते जो चीज़ें दिखाई दी वो डेफिनेटली अच्छी नहीं थी। मतलब पूरे दिन मार्केट ने कंसोलिडेट किया, संभलने की कोशिश भी करी, गिरावट को बढ़ने नहीं दिया एग्जैक्टली, लेकिन जब मार्केट बंद हुआ उस समय पर आपको ठीक ठाक सी गिरावट आपको देखने को मिल गई और जिन शेयर ने अच्छे खासे गेंस किए थे पूरे दिन में, वो गेंस भी आपको गवाते हुए नजर आए। तो ये सिचुएशन आपको आज ओवरऑल मार्केट की देखने को मिली। लेकिन मार्केट से अलग जो अब संकेत हैं वो मैं आपको बताता हूँ। डाउ जोन्स ओपन हो चुका है। अब आप अगर देखेंगे कि डाउ जोन्स का सिनेरियो क्या है तो देखिए मैंने आपके सामने डाउ जोन्स का रख दिया है। यहाँ पर आपको अभी लगभग डाउ जोन्स में एक परसेंट के आसपास की तेज़ी बनती हुई नज़र आ रही है। अगर आप देखें यहाँ भी ओपनिंग हुई हरे में, लेकिन तुरंत मार्केट नीचे गिरा अमेरिकन, लेकिन अब यहाँ से अच्छा खासा बाउंस बैक दिखाया है। इंट्राडे में ये अच्छा ब्रेकआउट माना जा सकता है। खैर अभी शुरुआती टाइम है, ज़्यादा कुछ नहीं कहा जा सकता शुरुआती ट्रेडिंग को लेकर, लेकिन हाँ फिलहाल के जो सिनारियो वो डेफिनेटली पॉजिटिव हैं। दोस्तों डाउ जोन्स अगर इसी तरीके से पॉजिटिव चलता रहा और मार्केट के क्लोज होते होते एक अच्छी खासी क्लोजिंग दिखा गया, हरे निशान में क्लोजिंग दिखा गया ठीक ठाक, तो डेफिनेटली मंडे के लिए जो रुझान बनेंगे वो अच्छे खासे देखने को मिलेंगे। खैर मैं आपको बताऊंगा अभी कि और क्या क्या रीजन्स हैं, लेकिन उससे पहले जो सबसे ज़्यादा दिक्कत बना हुआ है नैस्डैक या फिर हम बोल सकते हैं IT, जो इंडिया में इंडेक्स को बढ़ने भी नहीं दे रहे IT shares, अगर हम उसका देखें क्या हाल चल रहा है, देखिए मैं आपके सामने IT का नैस्डैक कंपोजिट का इंडेक्स रख रहा हूँ, जो अमेरिका में IT का सबसे बड़ा इंडेक्स है। देखिए नैस्डैक में भी अभी आपको पॉजिटिविटी दिखाई दे रही है, तो डेफिनेटली अभी तो फिलहाल डाउ जोन्स हो या फिर नैस्डैक दोनों ही एक अच्छी खासी पॉजिटिविटी दिखा रहे हैं और अगर ये पॉजिटिविटी कंटिन्यू हो गई तो डेफिनेटली मंडे को भी आप अच्छा खासा गेंस मार्केट में देखेंगे। ठीक है, ये तो हमने कुछ डाउ जोन्स देख लिया, नैस्डैक देख लिया, लेकिन दोस्तों एक और चीज़ है मैं आपको बताऊं, क्रूड क्रूड के जो दाम है लगातार कम होते हुए नज़र आ रहे हैं, लगातार रेट जो है क्रूड के गिरते हुए नज़र आ रहे हैं। सबसे पहली वजह मार्केट को गिराने की यही बनी थी पिछले कुछ दिनों में, कुछ पिछले कुछ महीनों में एग्जैक्टली, कि जब क्रूड के रेट बढ़ रहे थे तो मार्केट लगातार गिर रहा था। और मैं आपको बताऊं कुछ और भी चीज़ें हैं, ऐसी बात नहीं है। आज आरबीआई के गवर्नर का इंटरव्यू था, आपने जी न्यूज़ पर अगर देखा भी होगा तो आरबीआई के गवर्नर का एक इंटरव्यू था जिसमें उन्होंने क्या बोला था कि हमारे यहाँ अब इन्फ्लेशन जो है लगातार आपको नीचे जाता हुआ नजर आएगा। इन्फ्लेशन एक बहुत बड़ा रीज़न है मार्केट को लगातार नीचे रखने का या फिर मार्केट में लगातार प्रेशर बनाकर रखने का, क्योंकि इन्फ्लेशन के जब भी डेटा आते थे हमेशा ख़राब डेटा ही निकल कर आ रहे थे और वो डेटा आ, लगातार मार्केट पे प्रेशर बना रहे थे। वैसे भी किसी भी देश के लिए अगर लगातार इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा तो अच्छी बात तो नहीं देखने को मिलेगी, लेकिन हाँ अब अच्छी बात ये दिखाई दे रही है कि आने वाले समय में आपको ये इन्फ्लेशन जो है वो हो सकता है ना डराए और चीज़ें आपको सही होती हुई नजर आएँ, ऐसा फ़िलहाल तो शक्तिकांत दास आरबीआई के गवर्नर का कहना है। लेकिन अब आते हैं कि वो कौन-कौन से शेयर्स हैं जो मंडे को तेजी आपको एक बार फिर से दिखा सकते हैं। उनमें सबसे ऊपर नाम आ रहा है अदानी एंटरप्राइजेस। देख लीजिए अदानी एंटरप्राइजेस का नाम क्यों आ रहा है ये तो मैं आपको बता ही दूंगा, वैसे तो बताने की ज़रूरत है नहीं क्योंकि पिछले कुछ दिनों से मैं आपको लगातार बता रहा हूँ। अगर आपने मेरी बात सुन ली होती और इसके अगर दो चार शेयर भी लेकर रखे होते, वैसे मैं आपसे कभी नहीं कहता कि मेरी बात सुनकर आप शेयर्स खरीद लो, मैं कभी नहीं कोई रिकमेंड करता आपको शेयर, लेकिन अगर आपने इतना सब जान लिया होता कि जो मैं बात बता रहा हूँ वो एग्जैक्टली क्यों बोल रहा हूँ, तो आपको बहुत अच्छे खासे गेन्स अदानी एंटरप्राइजेस में ही मिल गए होते। मैं आपको दिखाता हूँ, एक हफ्ते में अगर आप देखेंगे, एक हफ्ते में इसमें आज की तेज़ी इंक्लूड नहीं है तो पाँच परसेंट के रिटर्न आपको दिखाई दे रहे हैं। अगर आज की भी तेज़ी इंक्लूड कर लेना तो लगभग लगभग नौ परसेंट के रिटर्न सिर्फ और सिर्फ एक हफ्ते में दिखाई दे रहे हैं। अगर ये एक हफ्ते के रिटर्न भी आपको मिल जाएं तो डेफिनेटली नौ परसेंट के रिटर्न एक हफ्ते में काफ़ी ज़्यादा हैं। और वहीं एक महीने की भी हम, हम बात कर लें तो देखिए एक महीने में भी यहाँ पर इक्कीस से बाईस परसेंट के रिटर्न है। तो खुद सोच लीजिए कि ये शेयर किस तरीके की मूवमेंट दिखा रहा है। और इसका मूवमेंट दिखाने का मस्का जो मकसद है या फिर बोले रीज़न है वो भी ख़राब नहीं है। निफ्टी फिफ्टी में शामिल हो रहा है। निफ्टी फिफ्टी में अगर ये शेयर शामिल हो रहा है तो आप खुद ही समझ जाइए। इतना वैसे तो सब, आ, इसकी बातें पूरी तरीके से सच हैं कि आप अगर ये बोले ना कि हाई पी है तो डेफिनेटली हाई पी है। देख लीजिए आपके सामने मैंने लगा दिया पी रेशो चार सौ चौहत्तर का पी रेशो यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और इतना जब हाई पी ई रेशो होता है ना तो रिस्की हो जाता है। क्या हो जाता है? रिस्की हो जाता है। और ये बात भी पूरी तरीके से सच है, मैं किसी भी बात से डिनाई नहीं कर सकता, लेकिन जो मैं बात बोल रहा हूँ ना आप भी उससे डिनाई नहीं कर सकते। क्या है वो मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, फिर से बता रहा हूँ। गवर्नमेंट, गवर्नमेंट का अगर सपोर्ट है, गवर्नमेंट का हाथ है ना किसी कंपनी पर, तो चाहे कितना भी हाई पी रेशियो हो जाए, चाहे कितना भी कर्जा हो जाए, चाहे फंडामेंटल ख़राब हो या अच्छे हो, चाहे जो भी हो, रिटर्न तो मिलेंगे ही मिलेंगे। देखिए Share market चलता है एक्सपेक्टेशन पर, और जब गवर्नमेंट आपके सर पर हाथ रख देगी तो एक्सपेक्टेशन तो आपसे भी बढ़ ही जाएंगी ना। तो वही हाल है अदानी एंटरप्राइजेस का। तो ये शेयर तो भागने वाला है और भाग रहा है, अब आपकी मर्जी है आपको क्या करना है, ठीक है। नेक्स्ट जो शेयर है उसका नाम है दोस्तों ICICI bank. ICICI bank या फिर एचडीएफसी बैंक भी आप लेकर चल सकते हैं। क्यों मैं कह रहा हूँ, इन्फ्लेशन के लिए जो बात आज आरबीआई गवर्नमेंट ने, गवर्नर ने करी है ना, उसका फ़र्क आपको अगले हफ्ते से देखने को मिल जाएगा। आप देखेंगे सितंबर का महीना स्टार्ट हो गया है, आने वाले कुछ ही दिनों में एक बार इन्फ्लेशन के डेटा आना स्टार्ट होंगे और जैसे ही डेटा आएंगे आपको आईसीआईसीआई बैंक अच्छी खासी मूवमेंट दिखाएगा। साथ में एचडीएफसी।
बैंक भी आपके रडार पर होना चाहिए, क्योंकि ये दोनों ही बैंक इंडिया के टॉप बैंक हैं, लेकिन इनमें काफ़ी हद तक प्रेशर बना हुआ था बीते कुछ दिनों से, क्योंकि लगातार चीज़ें अच्छी दिखाई दे नहीं रही थी। लेकिन हाँ, अब चीज़ें आपको ठीक ठाक दिखाई दे रही हैं, तो उम्मीद इनसे भी अब बहुत ज़्यादा लगाई जा रही है कि रिटर्न भी ये दोनों शेयर्स बनाकर देंगे ही देंगे। नेक्स्ट है दोस्तों इन्फोसिस, लगातार डाउन ट्रेंड में है, लगातार और लगातार एक बड़ी गिरावट दिखा रहा है। बीते एक महीने में पाँच छः परसेंट गिर भी चुका है, लेकिन अगर आप देखेंगे इस, इसी बीच एक महीने के अंदर अंदर जहाँ इसका हाईएस्ट प्राइस बना था वहाँ से लगभग दस परसेंट नीचे है शेयर। सोच रहे हैं दस परसेंट की गिरावट कम नहीं होती, और दोस्तों अगर इस तरीके की गिरावट हो रही है तो इन्वेस्टर परेशान तो हैं। लेकिन हाँ, फिलहाल नैस्डैक में एक अच्छी तेज़ी आपको आज बनती हुई नज़र आ रही है। लेकिन इस इन्फोसिस पूरी तरीके से मैं आपको बता दूं, अगर नैस्डैक में अच्छी तेज़ी बन गई और बनी रही क्लोजिंग के समय तक, तभी आप इसमें एक अच्छी तेज़ी उम्मीद करना, अदरवाइज़ तो मैं नहीं कह सकता। अगर इसमें तेज़ी जो अभी आसार दिखाई दे रहे हैं वो बने रह गए तो डेफिनेटली आपको तेज़ी इसमें मंडे को देखने को मिल सकती है। एक और शेयर मैं आपको बताता हूं दोस्तों, आप देखिए इसका नाम है पीडीलाइट इंडस्ट्रीज़। पीडीलाइट इंडस्ट्रीज़ में आपको क्यों कह रहा हूँ कि इसमें तेज़ी बननी हुई दिखाई देगी। क्रूड ऑयल, क्रूड ऑयल लगातार नीचे चला जा रहा है और क्रूड ऑयल अगर नीचे जाएगा तो कुछ शेयर हैं जो कि हो गया, एक पीडीलाइट हो गया, एक एशियन पेंट हो गया, पेंट के जितने भी शेयर हैं, एडेसिव शेयर हैं, इन शेयर में केमिकल जो शेयर हैं इनमें तेज़ी बनेगी और लगातार बन सकती है क्रूड के ऑयल अगर इसी तरीके से गिरते चले गए। तो दोस्तों मैंने आपको चार तो शेयर बताए, साथ में ओवरऑल मार्केट का सिनेरियो समझाया। उम्मीद है आपको सब कुछ अच्छे समझ भी आ गया होगा दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक जरूर करना और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर देना। Thank you.